मेरे देश में तुम लोगों ने मुझसे सत्रा ब्लास करवाई तो क्या एक बार मैं क्या टाइगर श्रॉफ है आज कल अपने इंस्टेग्राम पर कुछ जादा ही आक्टिव क्या टाइगर को है श्रद्दा कपूर पर मेजर क्रश क्यों ली सारा अलिखार ने मार्शिल आज की ट्रेनिंग दोस्तों टाइगर श्रॉफ के अक्शन सीक्वेंसेज और मार्शिल आज के रिए प्यार से तो हम सभी वाकिव हैं लेकिन आज कल टाइगर अपने इंस्टेग्राम पर फिट्नेस रिलेटिड कुछ जादा ही तस्मीरे पोस्ट करने लगे हैं और इसका कारण है उनकी अपकमिंग फिल्म बागी फोर्ड जी हां बिल्कुल सही सना आपने बागी फ्रेंट्राइज से एक और बड़ी फिल्म रिलीज होने वाली है जिसकी प्रिपरेशन जोर शोर से चल रही है वेल हलो दोस्तों बॉलिग्राइज स्टूडियो से मैं हुमा सुमी और आज में आपके लेकर आई हूँ बॉलिवुट की वन अफ्ट सक्सेस्फुल आक्शन सीरीज बागी से जुड़ी कुछ बेहत इंटरेस्टिंग डीटेल्स टाइगर श्रॉफ बागी के इस अपकमिक सीक्वल के लिए कड़ी मेहनत कर रहे हैं लेकिन चौका देने वाली बात तो ये है कि इस बार टाइगर के साथ-साथ उनकी लव इंटरेस्स सारा अली खान भी अपनी जोरदार परफॉर्मेंस से सभी का दिल जीतने वाली है जी हाँ दोस्तों इस बार सारा अली खान भी पहली पार किसी मूवी में अक्शन सीक्वेंसे करती नजर आएंगी जिसके लिए वो कई दिनों से ट्रेनिंग भी ले रही है साल 2016 की फिल्म बागी दो और मूवीज के साथ अपना नाम शेयर करती है जिसमें सबसे पहले है साल 1990 में आई तलमान खान की फिल्म और दूसरी है 2000 में आई संचेदत की मूवी बता दें कि बागी 2004 में आई बॉलिवुड फिल्म वर्शम और 2011 में आई इंडोनेशन फिल्म दे रेडेंप्शन पर बेस की और इस बार भी ऐसा पॉसिबल है कि बागी 2004 की फिल्म पुरानी बॉलिवुड फिल्म से इंस्पायर हो आप कोई जानकर बेहर धेरानी होगी कि बागी वन में दिखें दोनों सितारे टाइगर शॉप और श्रता कपूर क्लास में इस थे और स्कूल के दिनों में टाइगर को श्रता कपूर पर मेजर क्रश था वाज दोस्तो आज के लिए इतना ही हमें कॉमें सेक्शन में जरूर बताईएगा कि आप बागी वोर के लिए कितने एक्साइब इसी ही और इंट्रेस्टिंग गॉसिप के लिए बने रहिए हमारे साथ और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल बॉलेगराद स्टूडियोज को अब फिर जल्दी दुबारा मुलाकात होगी तब तक के लिए बाबाई चे केरान सेचे